मुझे पक्का यकीन है इस video को देखने के बाद आप महंगे Organizer खरीदना छोड़ दोगे। Hey everyone, welcome to my channel Sahera's Handmade. तो आज के इस video में मैं आपके साथ बहुत ही यूजफुल tray DIY share करूंगी विथ टू drawers, जिसपे आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और यकीन कीजिए इसे मैंने बिना किसी वुड या एम डी एफ के सिर्फ और सिर्फ कार्डबोर्ड से बनाया है। तो चलिए बिना किसी देर किए video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक स्ट्रॉन्ग cardboard Box ले रही हूँ। आपके पास जो भी शेप एंड साइज का बॉक्स है आप उसे ले सकते हैं। और इसका थिकनेस है थ्री सेंटीमीटर यानी कि वन इंच से थोड़ा ज़्यादा। तो ये बॉक्स काफ़ी ज़्यादा लंबा था, इसीलिए मैंने थर्टी सेंटीमीटर यानी कि ट्वेल्व इंच पर मार्क करके इसको कट करके निकाल लूँगी। फिर इस पार्ट को भी कट कर लेंगे तो कुछ फाइल जैसा दिखेगा। Then इसे साइड से कवर करने के लिए इसी का जो कट किया हुआ कार्डबोर्ड है उसी को ग्लू से चिपका दे रही हूँ। Then extra part को कट करके मास्किंग टेप लगा देंगे ताकि ये मूव ना हो पाए। इसी तरह ऑपोजिट साइड भी इसे कट करके ग्लू से पेस्ट कर देना है। तो दोनों साइड कवर करने के बाद ये बन गया हमारा बेस। और drawers बनाने के लिए दूसरा cardboard Box लेंगे। इसका थिकनेस है थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर और चौड़ाई है thirteen point five centimetre. Base के हिसाब से ही ड्रॉअर बनाना है, तो अगर साइज में थोड़ा बड़ा हो तो आप उसको कट कर सकते हैं। फिर कुछ इस तरह साइड से पतली कार्डबोर्ड पीस चिपका दिया है और ये ड्रॉअर रेडी है। Then दो से तीन कार्डबोर्ड को ग्लू से आपस में स्टिक कर देना है। फिर ड्रॉअर को बॉक्स के अंदर इंसर्ट करने के बाद जो कार्डबोर्ड हमने स्टिक किया था उसे लेना है, ग्लू लगाकर इसके अंदर स्टिक कर देना है।
और
बस इनके बीच थोड़ा सा स्पेस छोड़ दे ताकि ड्रॉअर इजीली खुले और बंद हो सके।
इसी
इसी तरह आप दो तीन ड्रॉअर बना सकते हैं। इसके बाद बेस को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और एक कार्डबोर्ड ग्लू से चिपका देंगे।
फिर
कुछ थिक कार्डबोर्ड लेना है, इसके ऊपर ग्लू अप्लाई करके बॉक्स के साइड से चिपकाना है ताकि बॉक्स पूरा कवर हो जाए।
इसी
इसी तरह हमें तीनों साइड कवर कर लेना है और फ्रंट पार्ट पे बॉक्स के ऊपर कार्डबोर्ड को चिपकाना। जॉइंट पे मास्किंग टेप लगा देंगे ताकि कार्डबोर्ड मूव ना हो पाए।
है।
तो ड्रॉअर को सामने से देखने पर थोड़ा गैप विजिबल हो रहा था, तो उसको छुपाने के लिए एक कार्डबोर्ड बॉक्स के फ्रंट पे चिपका दिया है। इसके बाद एजेस को कवर करने के लिए मैं Tissue paper का यूज कर रही हूँ। इसे जितना हो सके छोटे छोटे पीसेस में कट करके ग्लू और पानी का थिन पेस्ट बनाकर इसे चिपकाएं, इससे ये इजीली चिपक जाता है।
ये
तो यहाँ पे क्या हुआ, मैंने इसको आधा कवर कर चुकी थी, तब जाके मुझे याद आया कि मैंने इसका हैंडल नहीं बनाया।
तो फिर
मैंने फटाफट से कार्डबोर्ड को कट करके उसका आउटलाइन ट्रेस कर लिया और craft knife से कट कर लिया।
अब
इसे भी Tissue paper से कवर कर लेंगे और ट्रे के साथ ड्रॉअर को भी मैंने Tissue paper से कवर कर लिया है।
अब
इसके ऊपर Gesso अप्लाई करेंगे इसको और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो Gesso कम्प्लीटली ड्राई हो गया है, तो चलो इसको पेंट कर लेते हैं।
तो
मुझे येलो कलर यूज किए हुए काफी टाइम हो गया है और आज पता नहीं क्यों मुझे बस येलो कलर से पेंट करने का मन कर रहा था।
वैसे
वैसे तो मुझे येलो कलर उतना पसंद नहीं है, लेकिन आज मैंने दिमाग के बजाय दिल की बात मान ली और इसे येलो कलर से पेंट करना स्टार्ट कर दिया।
मतलब
मतलब कभी कभी हमें अपने दिल की बात भी सुननी चाहिए। क्यों, मैंने सही कहा ना?
तो यहाँ पे मैंने येलो कलर के साथ थोड़ा सा पीओपी पाउडर मिक्स कर लिया है मैट फिनिशिंग के लिए। आपके पास चॉक पेंट है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और सब कुछ येलो येलो पेंट करने के बाद मैं इसमें डेकोपाज करूंगी। तो ये Decoupage पेपर मैंने इट्सी बिट्सी से ली है। तो इसमें आपको सेम पैटर्न में दो शीट मिल जाएंगे, एक रेड एंड दूसरा। तो यहाँ पे मैं ब्लू प्रिंट को ही यूज़ करने वाली हूँ और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगी।
ब्लू
तो एक्स्ट्रा पार्ट को कट करने के बाद मॉड पॉज अप्लाई करके इसे धीरे धीरे स्टिक करते जाना है और लास्ट इसके ऊपर दोबारा मॉड पॉज अप्लाई करना ताकि ये प्रोटेक्टेड रहे।
है
तो यहाँ पे क्या हुआ, बॉर्डर को मैंने ब्लू कलर किया था बट मुझे वो ठीक नहीं लगा, मैंने उसको चेंज करके टीएल ब्लू कलर से पेंट कर लिया।
तो
फिर मैं अपने D I Y stencil ले रही एंड इसका ट्यूटोरियल वीडियो देखना है तो उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा।
रही हूँ
तो यहाँ पे मैंने स्टेंसिल को मास्किंग टेप से सिक्योर कर दिया है और आप इसके ऊपर कलर अप्लाई कर रही, बस स्पॉन्ज या ब्रश के हेल्प से कलर को अप्लाई कर लेना है, फिर धीरे धीरे इसको रिमूव कर लेना है।
हूँ
एंड एक बात का ध्यान रखें, जितनी बार आप स्टेंसिल को यूज़ करोगे उतनी बार इसको वॉश करना है, नहीं तो कलर बैक साइड पे स्प्रेड हो जाएंगे। तो इसके बाद नॉब बनाने के लिए मैं दो वेयर एंड Mouldit ले रही हूँ। तो रेजिन और हार्डनर को इक्वली लेकर अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड इसको हमें फोर पार्ट में डिवाइड करना है, दो बड़ा और दो छोटा। फिर वेयर को मैंने कुछ इस तरह बेंड कर लिया है ताकि ये क्ले के अंदर अच्छे से स्टिक हो जाए। इसको कुछ स्क्वायर शेप देने के बाद इसके ऊपर छोटा वाला क्ले बॉल को चिपका देना है एंड इसको कुछ इस तरह शेप देना है।
एंड
Then कुछ इस तरह मार्कर पेन के कैप से डिज़ाइन बना लेना है। फिर क्ले ड्राई होने के बाद इसे पेंट कर लेंगे। इसे भी मैंने टीएल ब्लू और येलो कलर से पेंट कर लिया है और अब जो डिज़ाइन बनाए थे उसमें भी येलो कलर करेंगे। इसके बाद ड्रॉअर में होल करके जो नॉब हमने रेडी किया है उसे इंसर्ट कर देंगे, पीछे से वायर को बेंड करके टेप लगा देंगे।
और
तो आप इसके जगह पुरानी इयररिंग्स को भी नॉब के तरह यूज़ कर सकते हैं। आप ड्रॉअर को लगाने के बाद वार्निश अप्लाई करेंगे ताकि ये प्रोटेक्टेड रहे। तो चलिए आप इसका फाइनल लुक देख लेते हैं।
तो
तो इसे आप अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं, डेकोरेट कर सकते हैं, चाहे वो living room हो या फिर bedroom
या फिर kitchen counter top क्यों ना हो।
अगर सावधानी से यूज़ करें तो इसे सर्विंग पर्पस भी यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो like कर देना और चैनल पर नए हैं तो subscribe कर देना।
और।
आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो पे। Till then take care and bye bye.